Hello guys, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है व्यक्तित्व मापन या परीक्षण, बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। आपने सुना ही होगा TAT के बारे में, CAT के बारे में, IBT के बारे में और SCT के बारे में। तो इस वीडियो में इन टॉपिक्स पर डिटेल से बात होगी। एक एक पॉइंट आपका क्लियर हो जाएगा, जो भी कंफ्यूजन है वो भी दूर हो जाएगा। इस वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है। और पिछले वीडियो नहीं देखे हैं अगर आप, जिसमें हम लोगों ने व्यक्तित्व का अर्थ, परिभाषाएं, प्रकार और सिद्धांत पर डिटेल से बात करी है, तो आप उनको भी ज़रूर देखिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो आप लोग सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा, ठीक है। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक। लिखा है व्यक्तित्व मापन की कितनी विधियां होती हैं? दो विधियां होती हैं। कौन कौन सी? प्रक्षेपी विधि और अप्रक्षेपी विधि। आज इस वीडियो में केवल प्रक्षेपी विधि पर बात होगी, ठीक है। अगले वीडियो में जो है अप्रक्षेपी विधियों पर बात होगी। लिखा है प्रक्षेपी शब्द जो है ये सर्वप्रथम सिगमंड फ्रायड ने दिया था। किसने दिया था? सिगमंड फ्रायड ने दिया था। ये कहाँ के निवासी थे? ये ऑस्ट्रिया के निवासी थे। इन्होंने मन यानी मस्तिष्क यानी माइंड के आधार पर तीन प्रकार के व्यक्तित्व बताए थे। कौन कौन से? इड, ईगो और सुपर ईगो। ये कहते हैं जो इड होता है यानी जो इदम होता है ये सुखवादी सिद्धांत से जुड़ा हुआ होता है, ठीक है। किससे जुड़ा होता है? सुखवादी सिद्धांत, काम प्रवृत्ति से जुड़ा हुआ होता है। और इड में जो होता है पशुवत प्रवृत्ति यानी पशु जैसी प्रवृत्ति पाई जाती है। मतलब सुख प्राप्त करने के लिए पशु जैसी प्रवृत्ति इड में होती है। ईगो की बात करें यानी अहम, अहम जो होता है ये वास्तविकता पर आधारित होता है और ये अनुचित और उचित का ज्ञान कराता है। अगर सुपर ईगो की बात करें तो ये सामाजिकता और नैतिकता पर आधारित होता है। कौन? सुपर ईगो यानी पराहम, ठीक है। इसमें देवत्व की प्रवृत्ति पाई जाती है। आगे लिखा है तो समझ गए होंगे, मन, मन के आधार पर जो है व्यक्तित्व को तीन भागों में इड, ईगो, सुपर ईगो किसने बताया है? सिगमंड फ्रायड ने बताया है। और इस विधि में अचेतन मन का अध्ययन किया जाता है। सिगमंड फ्रायड ने तीन प्रकार के मन बताए हैं। कौन कौन से? चेतन मन। चेतन मन ऐसा मन होता है जो वर्तमान से जुड़ा हुआ होता है। अगर दूसरा मन बताएं तो दूसरा मन इन्होंने बताया अर्ध चेतन मन।
अर्धचेतन मन ऐसा मन होता है जो चेतना में होता भी है और चेतना में नहीं होता है। तीसरा मन इन्होंने बताया था अचेतन मन। अचेतन मन ऐसा मन होता है जिसमें दबी हुई इच्छाएं, दुख दुख होता है, दबी हुई इच्छाएं होती हैं जिनको हम प्रकट नहीं कर पाते हैं। तो इस विधि में अचेतन मन का अध्ययन किया जाता है। प्रक्षेपी विधियों द्वारा जो भी निष्कर्ष प्राप्त होते हैं सत्य, उपयोगी और वास्तविकता पर आधारित होते हैं। देखिए, इस विधि में व्यक्तित्व मापन के लिए जो भी व्यक्ति जो व्यक्तित्व मापन करता है किसी भी बालक का, वो क्या करता है, वो चित्रों, आकृतियों, उद्दीपक वस्तुओं का प्रयोग करता है। ठीक है, और अब बात होगी प्रक्षेपी विधियों के बारे में। देखिए, प्रक्षेपी विधियां निम्न हैं, कौन-कौन सी हैं? T A T, C A T, I B T और S C T. T A T का पूरा नाम होता है थेमेटिक एपरसेप्शन टेस्ट। इंग्लिश की बात कर रहा हूँ मैं, हिंदी की आगे बात होगी। और सी ए टी का पूरा नाम होता है चिल्ड्रन एपरसेप्शन टेस्ट। एग्जाम में पूछ लिया जाएगा इंग्लिश में ही, तो आप इनको ध्यान रखिएगा। T A T thematic apperception test, C A T children apperception test. I B T का पूरा नाम क्या है? Ink blot test. S C T का पूरा नाम है सेंटेंस कंप्लीशन टेस्ट। ठीक है, तो इन चार विधियों को आपको घोल करके पी जाना है, एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। अब बात करेंगे सबसे पहले TAT के बारे में। TAT का पूरा नाम क्या है? Thematic apperception, thematic apperception test, Hindi में जिसे कहते हैं प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण या कथा प्रसंग परीक्षण। TAT जो है मॉर्गन व मुरे ने 1935 में दिया था। ठीक है, ये जो तीन लाइनें हैं बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, इनको याद रखिएगा। TAT का पूरा नाम हिंदी में प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण या कथा प्रसंग परीक्षण कहते हैं। इंग्लिश में आपको पता है। इसके प्रतिपादक जो है मॉर्गन व मुरे हैं। और TAT में कुल कितने कार्ड होते हैं? 31 कार्ड होते हैं। इसमें एक कार्ड जो है आपका खाली होता है। 10 कार्ड पर पुरुषों के चित्र, 10 कार्ड पर महिलाओं के चित्र होते हैं और 10 कार्ड ऐसे होते हैं जिस पर पुरुष और महिला दोनों के चित्र विद्यमान होते हैं। ठीक है, तो इस पॉइंट को एकदम ध्यान रखिएगा। लिखा है इसमें केवल 20 कार्ड, जब भी कोई व्यक्ति यानी जब भी कोई मनोवैज्ञानिक जो होता है वो TAT परीक्षण का प्रयोग करता है तो वो क्या करता है, तो बी जो तीस इकतीस कार्ड होते हैं टोटल, जिसमें से एक खाली होता है, ठीक है, तो उसमें से वो 20 कार्ड जो है किसी बच्चे को दे देता है। ठीक है, कार्ड दिखाने के बाद बालकों को कहानी लिखने के लिए कहा जाता है और बालकों को कहानी लिखने के लिए कितने मिनट का समय दिया जाता है? 5 मिनट का समय दिया जाता है। ठीक है, और बालकों ने कहानी में जिन शब्दों, विचारों, संवेगों, अभिरुचि, अभिवृद्धि को दर्शाया है, यानी 20 कार्ड दे दिए गए, मान लीजिए आपको 20 कार्ड दे दिए जाते हैं, कुछ भी उन पर बना हो, फिगर्स बने होते हैं और आपको बताना है पाँच मिनट में कहानी लिख करके। तो कहानी में आप जिन शब्दों, विचारों, संवेगों, अभिरुचि का प्रयोग करते हैं, उसी के आधार पर मनोवैज्ञानिक बालकों के व्यक्तित्व का निर्धारण करता है। ठीक है, और ये जो परीक्षण है ना हमारा TAT, ये चौदह वर्ष से अधिक उम्र के बालकों के लिए था। TAT का भारतीयकरण उमा चौधरी जी ने किया था। अगला है हमारा CAT, बहुत ही महत्वपूर्ण ये भी है। अगर बात करें CAT की तो इसका पूरा नाम है चिल्ड्रन परसेप्शन टेस्ट, बाल संप्रत्यय बोध परीक्षण। इसको दिया था लियोपोल्ड बेलक ने 1948 में। इसमें कुल कितने कार्ड होते हैं? दस कार्ड होते हैं और इन कार्डों पर विदेशी जानवरों के चित्र बने होते हैं और जो जानवर होते हैं ना वो मनुष्य की तरह कार्य करते हुए दिखाए गए हैं। इन कार्ड्स को दिखा करके बालकों को कहानी लिखने के लिए कहा जाता है। कहानी के आधार पर व्यक्तित्व की घोषणा की जाती है। और ये जो हमारा CAT है, चिल्ड्रन परसेप्शन टेस्ट यानी बाल संप्रत्यय बोध परीक्षण, ये कितने से कितने वर्ष के लिए होता है? तीन से ग्यारह वर्ष के बालकों के लिए होता है। और इसका भारतीयकरण भी उमा चौधरी जी ने किया था। यह परीक्षण जो है भारत में लागू नहीं हो पाया। भारत में क्यों नहीं लागू हो पाया? उसके पीछे सबसे बड़ा रीजन है विदेशी जानवरों के चित्रों का होना। ये जो विदेशी जानवर थे वो समझ में ही नहीं आ रहा था कि ये कौन से जानवर हैं, और ये तो समझ में आ रहा था कि वो कौन सा काम कर रहे हैं, लेकिन विदेशी जानवर के चित्र होने की वजह से जो बच्चे जिनको कार्ड्स दिए जाते थे, दस कार्ड थे, कार्ड्स दिए जाते थे उनको दिखा करके लिखने के लिए, वो समझ में ही नहीं आता था कि वो कौन से जानवर हैं। ठीक है, तो इस वजह से कन्फ्यूजन होती थी। तो बाल संप्रत्यय बोध परीक्षण भारत में सही तरीके से लागू नहीं हो पाया। अगला है हमारा आईबीटी इंक ब्लॉट टेस्ट, स्याही धब्बा परीक्षण। ये दिया था हरमन रोसा ने 1922 में। ठीक है, इसमें भी 10 कार्ड होते हैं। पाँच कार्ड्स पर काले सफ़ेद धब्बे, दो कार्डों पर काले भूरे या लाल धब्बे होते हैं, और तीन कार्ड जो थे, मतलब देखिए पाँच और दो सात और तीन दस, और जो बचे तीन कार्ड उन पर भी अन्य प्रकार के धब्बे विभिन्न रंगों के बने हुए थे। अब लिखा इन कार्ड्स को दिखाकर बालकों से मौखिक प्रश्न पूछे जाते थे और प्रश्न के उत्तर के आधार पर व्यक्तित्व का निर्धारण कर दिया जाता था। अगला है हमारा बहुत ही शानदार है। एग्जाम में यह पूछा जाता है कि एस का पूरा नाम क्या है, तो इसका पूरा नाम हिंदी में वाक्य पूर्ति परीक्षण या सेंटेंस कंप्लीशन टेस्ट होता है। ठीक है, और वाक्य पूर्ति परीक्षण यानी एस किसने दिया है? पाइन व टेंडलर ने दिया है। अब वाक्य पूर्ति परीक्षण आप समझ गए होंगे कि वाक्य को पूरा करना यानी रिक्त स्थान भरना। रिक्त स्थान कहानी कविताओं पंक्तियों में भरने को होते थे, उन्हें पूरा करने के लिए यानी देखिए किसी बच्चे को कहानी दे दिया गया, किसी बच्चे को कविता पंक्तियां लिख करके दे दी गई, ठीक है, छोटा सा पैराग्राफ दे दिया गया और रिक्त स्थान कर दिया गया। उसके बाद जो है कुछ उद्दीपक शब्द जो है छांट लिए गए वहाँ पर भरने के लिए और बच्चों को जो है दे दिया गया। और इसको पूरा करने के लिए बालकों को कुछ उद्दीपक शब्द दिए जाते थे। बालक जिन शब्दों को काम में लेता था उसी के आधार पर मनोवैज्ञानिक बालक के व्यक्तित्व की घोषणा करते हैं कि वह किस प्रकार का व्यक्तित्व धारण करता है। ठीक है, तो आज जो था प्रक्षेपी विधियों पर जो हमारा टॉपिक था यहीं पर समाप्त हुआ। ठीक है, एग्जाम में जो है इससे काफ़ी बार प्रश्न पूछे जाते हैं, ध्यान रखिएगा। TAT किसने दिया है? मार्गन और मुरे ने 1935 में। इसमें इकतीस कार्ड होते हैं, एक कार्ड खाली होता है, दस कार्ड पर महिला का चित्र, दस कार्ड पर पुरुष का चित्र, दस कार्ड पर महिला पुरुष दोनों का चित्र होता है। ठीक है, और मार्गन और मुरे ने दिया था। TAT का पूरा नाम थेमेटिक परसेप्शन टेस्ट है, इसे कथा प्रसंग परीक्षण भी कहते हैं हिंदी में। ठीक है, उसके बाद आती है CAT की चिल्ड्रन परसेप्शन टेस्ट, किसने दिया है? लियोपोल्ड बेलक ने 1948 में दिया था। इसमें 10 कार्ड थे जिन पर विदेशी जानवरों के चित्र बने हुए थे। IBT की बात करें तो इंक ब्लॉट टेस्ट यानी शाही धब्बा परीक्षण, ये हरमन रोसा ने 1922 में दिया था। ठीक है, इसमें भी 10 कार्ड थे। SCT की बात कर लें तो SCT का पूरा नाम है क्या है? SCT का पूरा नाम सेंटेंस कंप्लीशन टेस्ट, इसको पाइनवा टेंडलर ने दिया था। तो आज का जो हमारा बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक था यहीं पर समाप्त हुआ और अगले वीडियो में अप्रक्षेपी विधियों पर बात होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। ठीक है, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।